उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि जो लोग मुसलमान के आरक्षण की बात कर रहे हैं, वे देश को बांटना चाहते हैं। हालाँकि उन्होंने दावा किया कि आने वाले समय में एक बार फिर देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। वहीं उत्तराखंड के जंगलों में लगी आग को लेकर उन्होंने कहा कि सरकार कोई कई कदम उठा रही है, जल्द ही आग पर काबू पा।
सर, लालू प्रसाद यादव ने एक बार फिर मुस्लिम आरक्षण का मसला उठाया, कहा है कि मुसलमानों को आरक्षण मिलना चाहिए।
देखिए, लालू यादव जी का बयान, उनकी तुष्टिकरण की सोच और पूरे कांग्रेस नीत जो घमंडिया गठबंधन है, उसकी सोच पूरे देश के सामने आ गई है कि ये धर्म के आधार पर एक वर्ग विशेष के मुस्लिम वर्ग के लोगों को आरक्षण देकर पिछड़ों का, अनुसूचित का और जनजातियों का हक मारना चाहते हैं। और वही माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी लगातार देश की जनता को कह रहे हैं कि इनका हक किसी भी कीमत पर इस आरक्षण को नहीं उनके हक को नहीं देने दिया जाएगा। उसके लिए उन्होंने कहा कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ तब तक ये नहीं होने दूँगा। और आज लालू प्रसाद यादव जी का जब बयान आया है तो ये स्पष्ट हो गया है कि ये तुष्टिकरण की जो नीति है, तुष्टिकरण का जो काम है, वोट बैंक की जो राजनीति है, वो फिर से सामने आ गई है कि ये लोग देश के एक बहुत बड़े जिनको भारत के संविधान ने ये व्यवस्था दी है, प्रिविलेज दिया है, उनके हकों को मारना चाहते हैं।
दूसरी तरफ सर, ईवीएम पर एक बार फिर सवालिया निशान उठाए, कह रहे हैं कि ईवीएम के जरिए चुनाव को जीतने की कोशिश बीजेपी कर रही है।
हाँ, देखिए, अब उनको हार नज़र आ रही है तो कभी ईवीएम पर निशाना साध रहे हैं, कभी चुनाव आयोग पर निशाना साध रहे हैं, कभी किसी कोई ना कोई बहाना उनको चाहिए क्योंकि उनकी हार स्पष्ट है और उनको भी दिखाई दे रही है।
सर, जिस तरह से उत्तराखंड के जंगलों में आग लगी हुई है, एक चिंता का विषय बना हुआ है।
नहीं, हमने सब सभी जो विकल्प हैं उन सभी विकल्पों पर सभी प्रकार के हम प्रयास कर रहे हैं और सेना की भी मदद ले रहे हैं। जिलाधिकारियों को भी विशेष रूप से धनराशि आवंटित कर दी गई है और <clears throat> जो वन पंचायतें हैं, युवक मंगल दल, महिला मंगल दल, उन सबको साथ में लेकर हम आग को बुझाने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। सरकार भी कर रही है, प्रशासन भी कर रहा है, लोगों का भी हम आह्वान कर रहे हैं कि वो भी आगे आएँ। और अभी कल और आज में काफ़ी अंतर आ गया है, काफ़ी आग नियंत्रण में आई है और वन थर्ड हो गई है। जल्दी ही जो है संपूर्ण जो आग है वो नियंत्रण में आ जाएगी और ये जो बड़ी चुनौती है हमारे सामने, हम चुनौती पर पार पाएँगे।
सर, 400 पार का नारा आप लोग दे रहे हैं, विपक्ष कह रहा है मिथक है और इतना आसान नहीं है। बीजेपी के लिए जो लोग वोट करने निकले थे अब वो समझ चुके हैं कि बीजेपी देश के लिए नुकसानदायक है।
नहीं, देखिए, मैं पूरे देश के अंदर अनेक राज्यों में गया हूँ चुनाव के संबंध में एक कार्यकर्ता के नाते। मैंने देखा है पूरब हो, पश्चिम हो, उत्तर हो, दक्षिण हो, हर जगह लोग मोदी जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाने के लिए इस चुनाव को अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए 400 पार का नारा पूरा होगा।